Welcome back students. So last lecture we have completed some useful microbes and uh, what are their industrial application और हमें कैसे उनको यूटिलाइज करते हैं। हमने योगर्ट, चीज़, बटर और ईस्ट uh, का एग्जाम्पल देखा, ब्रेड, शैम्पेन और और क्या देखा, एक राइजोबियम देखा फार्मर्स के लिए बहुत एक अच्छी चीज़। उसी से उसी लिंक में आज एक और ऑर्गेनिज्म देखेंगे with the example of antibiotics. Antibiotics बहुत एक अच्छी चीज़ है सीखने के लिए। Let's understand antibiotics क्या है। अब antibiotics को डायरेक्टली स्टार्ट करने से पहले एक एक्सपेरिमेंट देखते हैं जिसे किया था डॉक्टर अलेक्जेंडर। उन्होंने क्या किया था, इसमें कुछ नए टर्म्स हैं आपके लिए जो आपको ऐसे सीखने हैं। उन्होंने क्या किया, वो अपने लैब में एक दिन काम कर रहे थे और उनके पास थी एक अगार प्लेट। अगार प्लेट मतलब अब अगार मत याद करो तो एटलीस्ट ये याद रखो कि एक प्लेट बहुत अच्छा एक न्यूट्रिशन है इसके लिए, बैक्टीरिया के लिए। Actually he wanted to grow some bacterias. अभी इतना भी डीप में मत जाओ, एक प्लेट है जिसमें उन्होंने एक बैक्टीरिया को ग्रो। अब कोई बैक्टीरिया आपके पास क्यों आएगा, क्यों बैठेगा आपके पास, आपके साथ, अगर उसे कुछ खाना पीना अच्छे से दोगे। उन्होंने क्या दिया था उसे, अगार। कुछ दिनों बाद उन्होंने वो एक्सपेरिमेंट वो कर रहे थे, उन्होंने कुछ दिनों बाद देखा कि अरे इनकी प्लेट में उन्होंने ऐसा, तो उन्होंने देखा कि जो उनकी पेट्री प्लेट है, I am going to show you the plate the image of petri plate also. उन्होंने उसमें उस बैक्टीरिया के लिए खाना रखा और वो स्पेसिफिक थे कि मुझे तो यही बैक्टीरिया मिलेंगे। बट कुछ दिनों बाद जब उन्होंने वो एक्सपेरिमेंट वो कर रहे थे तो उन्होंने पाया कि इनकी प्लेट, उनकी पेट्री प्लेट जो है वो कंटामिनेटेड हो गई है किसी मोल्ड से। अब वो मोल्ड जो है, और ऐसी ग्रोथ नहीं थी, बड़ी डिफरेंट एक अलग उनका ऑब्जर्वेशन, और वो ऑब्जर्वेशन, और उन्होंने क्या बोला इसको, that was the contaminated mould, उन्हें वो नहीं चाहिए थी, but it was there on his plate, petri plate. But आगे चलकर वो कंटामिनेटेड प्लेट एक मिरेकल ड्रग बनी और उसको बोला गया penicillin. Let's first see what, uh, उनका वो प्लेट कैसी दिख रही थी and what was the plate में कैसे उन्होंने स्ट्रक्चर देखा। तो first we will see that image. ये ऐसा कुछ होता है, एक पेट्री प्लेट है, ये एक कांच की एक प्लेट है, ग्लासवेयर है, प्लेट है, उसमें क्या करते हैं, खाना रखते हैं, अगर न्यूट्रिएंट्स रखते हैं, ताकि जो भी आपको बैक्टीरिया, जो भी आपको चाहिए वो इसमें आके ग्रो करे, क्योंकि मैंने क्या बोला था, सारे microbes, microbes are present everywhere, air, water, soil. जब आप उसको इन्वायरमेंट में रखोगे ये प्लेट को, तो जो ऑर्गेनिज्म जो आपको नेकेड आई से नहीं दिख रहे उनको खाना मिलेगा, तो वो आकर यहाँ पे इस प्लेट पे क्या करेंगे, ग्रो करेंगे। अ, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया, स्टेफिलोकोकाई उन्होंने ग्रो करना चाहा, उन्होंने किया। कुछ दिनों बाद ही ऑब्जर्व कि अरे ये तो इसमें कुछ कंटामिनेटेड मोल्ड है। अब ये कंटामिनेटेड मोल्ड पर भी उनका एक ऑब्जर्वेशन था। अब वो ऑब्जर्वेशन क्या था, लेट्स सी दैट। अब ये प्लेट को ऐसा कंसिडर करो, तो दिस वाज दी, जो छोटे-छोटे आपको ये डॉट्स दिख रहे हैं नीचे की तरफ, वो नॉर्मल बैक्टीरियल कॉलोनी थी। प्लेट पूरी भरी हुई है। बैक्टीरियल कॉलोनी मतलब एक बैक्टीरियल का जो ग्रोथ होता है, कॉलोनी मत समझो, पर पहले समझ लो बैक्टीरिया ये सारा, क्योंकि उनको खाना मिला, उन्होंने ग्रो किया तो बैक्टीरियल दिखने लगे उसमें ग्रोथ। बट और ये जो आपको बड़ा सा पैच दिख रहा है ये, वो था कंटामिनेटेड मोल्ड। वो कंटामिनेटेड मोल्ड जैसे ही जहाँ पे वो उसकी ग्रोथ हुई, अगल बगल के सारे बैक्टीरिया साफ हो गए, ग्रोथ ही रुक गई, उनमें ग्रोथ आगे चलकर नहीं हुई। This was the observation of Alexander Fleming during his experiment. अब वो प्लेट पे उन्होंने देखा, अरे नीचे बैक्टीरिया है और जहाँ पे ये कंटामिनेटेड मोल्ड आई है, ये अगल बगल तो कुछ है ही नहीं, मतलब मेरे सारे बैक्टीरिया मर गए, डिस्ट्रॉय हो गए, किसके इफेक्ट में, इस कंटामिनेटेड मोल्ड के। तो उन्होंने इसको आगे चलकर फिर पढ़ा कि ये जो कंटामिनेटेड मोल्ड है, मोल्ड है वो बेसिकली है क्या। एंड आफ्टर दैट वो कंटामिनेटेड मोल्ड ने आगे चलकर एक मिरेकल ड्रग का काम किया और जिसका नाम रखा गया penicillin. The mold is identified as a penicillium and therefore it is known as the penny. और उन्होंने अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने उसको नाम क्या दे दिया, penicillin. So this was the his experiment and after that the miracle drug is was in market. उसके बाद बहुत सारे उस पर काम किया गया एंड यस बहुत सारी बीमारियों को दूर करने के। Thus the first antibiotic, it was the first antibiotic, penicillin had been discovered accidentally. He was trying something else, bacterial growth बेचारे वो कर रहे थे और उनके एक्सपेरिमेंट में, उनके पेट्री प्लेट में उनको क्या मिला, एक कंटामिनेटेड मोल्ड मिला। तो उन्होंने आगे चलकर समझा और उसमें क्या मिला, miracle drug, that penicillin. And it was the and this formed the basis for attempts to find cures for incurable disease. Shouldn't we always be grateful to Alexander Fleming for discovering the life-saving antibiotics? First antibiotics which is discovered, it is penicillin, discovered by Dr. Alexander Fleming. So now what is antibiotics? These are the carbon compound obtained from some bacteria or fungi for destroying the, or preventing the growth of another harmful. जो आपके हार्मफुल आपको जो microbes हैं उनको दूसरे बैक्टीरिया की तरफ को यूज करके मार दिया जाए तो उनको बोलते हैं जो मेडिसिन हो Antibiotics. Antibiotics इसी प्रिंसिपल पे क्या काम करती है, एक ऑर्गेनिज्म खुद की सर्वाइवल के लिए दूसरे को मार देगा। तो वो जो पेनिसिलियम था उसको खुद को वो खुद की सर्वाइवल के लिए उसने क्या उस बैक्टीरियल कल्चर को उसने डिस्ट्रॉय किया। Now antibiotics are in falls in two categories, broad spectrum, narrow spectrum. Broad spectrum क्या है, बड़े एक वाइड रेंज ऑफ बैक्टीरिया पे काम करे। इन केस ऑफ नैरो एक स्पेसिफिक बैक्टीरिया पे जो काम करे। अब यहाँ पे ब्रॉड स्पेक्ट्रम तब यूज करेंगे कि पैथोजन क्या है, मतलब डिजीज किससे हो रही है वो नहीं पता चल रहा है, बट उसके सिम्टम्स दिख रहे हैं। इस केस में क्या यूज करते हैं, broad spectrum antibiotics. In case of narrow spectrum the bacteria जो एक्चुअल कॉजिंग पैथोजन है it will वो आइडेंटिफाइड होगा और उसको हम क्या देंगे, नैरो स्पेक्ट्रम Antibiotics. एग्जाम्पल्स दोनों के देख लो, ampicillin, amoxicillin and tetracycline are the uh, examples of broad spectrum, and whereas penicillin, gentamicin and erythromycin are the examples of narrow spectrum. It can come in your exam कि broad spectrum के एक example दो and narrow spectrum. Now penicillin पर फिर अभी antibiotic, पहले मैंने पेनिसिलिन की डिस्कवरी बताई, फिर मैंने Antibiotics क्या होते हैं वो बताए, Antibiotics के दो टाइप क्या होते हैं तब बताए। अब पेनिसिलिन के बारे में कुछ जान लेते हैं। Penicillin is a group of antibiotics obtained from a fungus Penicillium. That's why it is known as penicillin, and it is used for the controlling of infectious caused by the bacteria like Staphylococci, Clostridium and Streptococci. तो इन सारे बैक्टीरिया के अगर आपको इन्फेक्शन होगा तो पेनिसिलिन को यूज किया जाता है। Medicine containing penicillin are useful to Certain bacterial infection of nose, throat and skin and also fever. तो डिपेंड, अभी आपका डॉक्टर आपके पहले सिम्टम्स देखेंगे और उसके बाद ही विल अश्योर कि आपको इस चीज़ का इन्फेक्शन है और उसके बाद ही आपको Antibiotics प्रिस्क्राइब की जाती है, रिकमेंड की जाती है। So there are some cautions you need to take while using antibiotics. First, antibiotics should be taken only and only when prescribed by a doctor. खुद से, खुद से जाके मेडिकल स्टोर से Antibiotics नहीं लेना है, बिल्कुल नहीं। Don't purchase any antibiotic from medical store without the prescription of doctor. Why? Because आपने कोई एंटीबायोटिक लिया और धीरे-धीरे एक और प्रक्रिया होती है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट की, जो बैक्टीरिया करते हैं। बैक्टीरिया को समझ में आ जाता है कि या ये, ये एंटीबायोटिक आया है और ये मुझे किल करने के लिए आया है, तो वो अपने स्ट्रक्चर में, वो अपनी बॉडी में, अपने सेल वॉल में क्या करेगा, आउटर मेम्ब्रेन में मॉडिफिकेशन करेगा। जैसे वो मॉडिफिकेशन करेगा तो तो डिस्ट्रॉय करने के लिए जो Antibiotics आई है वो उसको पहचान ही, रिकॉग्नाइज ही नहीं कर पाएगी। And yes, in this case the bacteria which has modified himself वो क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंट हो जाएगा। तो वो Antibiotics बार बार एक्सपोज भी मत करो खुद को Antibiotics से, because these bacterias are very clear, clever and they are, they have the capacity, capability है कि खुद को मॉडिफाई करने की, खुद को रेजिस्टेंट मोड पे लेके जाए। तो फिर वो Antibiotics खाने का तुम पे कोई असर नहीं होगा। इसीलिए खुद को विदाउट डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी Antibiotics। Don't consume antibiotics on your own to treat common disease like throat infection, common cold or influenza. Be careful. Even if you feel well before completing of the prescribed course of antibiotic, you must took एक ग्रोथ होती, एक टाइम होता है, कई लोग एक कोर्स होता है, डॉक्टर जब आपको प्रिस्क्राइब करता है कि ओके चार दिन तक ये दवा खानी है, कुछ लोग दो दिन में खाने पर ही उसको बंद कर देते, बट नो, तो पूरी अगर चार दिन का डॉक्टर ने बोला है यू हैव टू, बिकॉज अगर आपने Antibiotics के डोज पे हो, व्हाट इफ अगर वो बैक्टीरिया दो दिन के बाद फिर से, तो वो कोर्स जो पूरा एक दवा का दिया जाता है, you have to treat to get fully recovered. Don't suggest to others the antibiotics which are useful to you. We all are a, we all are come into the कौन सी कैटेगरी है हम, बायोलॉजिकल सिस्टम की। सबकी अलग अलग बायोलॉजिकल कैटेगरी है और सबका इम्यून सिस्टम, सबकी लड़ने की क्षमता डिजीज से अलग है। So the medicine which are working on you doesn't mean it is work, it is it will work on your friend also. Do, don't suggest. So these are the some, some precautions while taking the or while consuming the antibiotics. So.